हेलो गाइस, तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं एमसीयू के उस पॉसिबल फ्यूचर विलन के बारे में जो फेज़ फाइव में थॉर फाइव के लिए मेन विलन बन सकता है। गाइस मार्वल के इस विलन का जन्म एसगार्ड के राजा बॉर ब्यूरसन और जायंटेस बेस्ला के घर हुआ था और ये ओडिन का बड़ा भाई है। कल की यंग एज में जब अर्थ को एशेम के नाम से जाना जाता था तब कल पर जायंट्स ने हमला कर दिया था और उसे चोटी से नीचे फेंक दिया था, जिसमें उसकी ज़्यादातर हड्डियाँ टूट जाती हैं और वो प्यास से तड़पता रहता है। यहाँ से वो रेंगते हुए जायंट्स के घर पहुँच जाता है, जहाँ सभी जायंट्स सो रहे होते हैं। वहाँ वो एक जायंट को छोड़कर सभी का खून पी लेता है, जिससे सभी जायंट्स मर जाते हैं और वो एक बचे हुए जायंट्स के लिए खून से मैसेज लिखता है कि हम गॉड्स आसमान में नहीं रहते, हम यहाँ अर्थ पर रहते हैं और तुम यहाँ हमारी खुशी के लिए ही रहते हो। कल के इस मैसेज से आखिरी जायंट में डर पैदा हो जाता है और यहाँ से वो गॉड ऑफ फियर बन जाता है। कल के अपने घर एसगार्ड लौटने के बाद वहाँ एक हरी आंखों वाली लड़की उसे देखती रहती है। धीरे धीरे कल के अंदर उस लड़की के लिए फीलिंग्स आ जाती हैं, लेकिन जैसे ही कल ठीक होता है वो लड़की वहाँ से गायब हो जाती है, जिससे कल दुखी हो जाता है। इसके बाद एसगार्ड के राजा बौद्ध की मौत हो जाती है और क्योंकि कल बौर का सबसे बड़ा बेटा था इसलिए वो राजा बनने का डिसीजन ले लेता है और अपने छोटे भाइयों ओडिन, विली और वे को अपनी काउंसिल में रख लेता है। हालांकि कल अपने वादे को तोड़ देता है और अपने यूजफुल लोगों को अपनी काउंसिल में रख लेता है। इसके बाद कल अपने ड्रमर और अपनी काउंसिल के यूज़ से सभी नाइन रेल्स में डर फैलाना शुरू कर देता है। कल के भाई उसके द्वारा फैलाए गए डर को रोकने की कोशिश में एशेम पहुंच जाते हैं, लेकिन कल उन्हें रोकने आ जाता है और उसे राज करने देने के लिए कहता है, जिसके बाद वो उन्हें वापस एसगार्ड जाने को भी कहता है। कई सेंचुरीज तक कल एशेम पर राज करता रहता है और डर फैलाता रहता है, लेकिन अब उसके भाई उसे रोकने आ जाते हैं और चेम्बर में घुसने के लिए ओडिन कल के सभी फॉलोअर्स को मार देता है। कल वहाँ के मेन चेम्बर में बंद था और तब उसे पहली बार डर का एक्सपीरियंस फील होता है। जैसे ही ओडिन मेन चेम्बर में एंटर होता है, कल डर जाता है और ख़ुद को समझाता है कि ओडिन उसे नहीं मारेगा, क्योंकि एंशिएंट रूल्स में उसे ऐसा करने नहीं देंगे। इतने टाइम में कल अपने भरोसेमंद लोगों को वहाँ से दूर भेज देता है और अब ओडिन कल के बिल्कुल पास आ चुका था, लेकिन वो जानता था कि वो कल को नहीं मार सकता और क्योंकि वो उसे नहीं मार सकता था इसलिए वो उसे हराकर ओशन की गहराइयों में बंद कर देता है। लेकिन कल का फैलाया हुआ डर अभी भी इंसानों में बाकी था, जिसके लिए ओडिन सभी इंसानों को मार देता है ताकि उनके डर से कल को और ज़्यादा पावर ना मिल पाए। इसके बाद ओडिन एशैम को मिडगार्ड नाम दे देता है, जिसे हम अर्थ के नाम से भी जानते हैं, और जो लोग कल के बारे में नहीं जानते थे ओडिन उन्हें भी ज़िंदा छोड़ देता है। कई हज़ारों सालों बाद कल की एक बेटी एक बार फिर कल को आज़ाद कर देती है। कल अब काफ़ी बूढ़ा और कमज़ोर हो चुका था और अब उसे सरपेंट बुलाया जाता था।
कैद से बाहर निकलते ही सरपेंट सिन को इकट्ठा करना शुरू कर देता है और दुनिया भर में डर फैलाने के लिए अपने वर्थी और हैमर को बुलाता है, जैसे थॉर अपने म्योलनिर को बुलाता था। कल के वर्थी काफ़ी हद तक शज़ाम मूवी के विलन जैसे थे, जो दूसरों के डर से और ज़्यादा पावरफुल हो जाते हैं और इन सभी की तरह कल इन सभी के यूज़ से दुनिया में डर और तबाही फैलाता है। और इस तबाही और डर से सरपेंट और ज़्यादा पावरफुल होता जाता है, जिससे वो अपने आप को फिर से यंग वर्जन में बदल देता है। अपना यंग वर्जन मिलने के बाद सरपेंट एंटार्क्टिका को डार्क एसगार्ड में बदल देता है और जैसे इसके नाम से क्लियर है कि ये एसगार्ड का ही एक डार्क वर्जन है और इसमें हैमडल का भी हज़ारों आंखों वाला एक डार्क वर्जन था। डार्क एसगार्ड का पता लगते ही सरपेंट को रोकने के लिए थॉर अर्थ पर आ जाता है और हैमडल की तरह उसका डार्क वर्जन भी सरपेंट को थॉर के बारे में वार्न कर देता है, जिसके बाद सरपेंट थॉर से लड़ने के लिए अपने वॉरियर्स को भेज देता है। इस लड़ाई के बाद सरपेंट थॉर को एक प्रोफेसी के बारे में बताता है कि कल को थॉर मार देता है, लेकिन इसके बदले में वो खुद भी मर जाएगा। और थॉर को अपना रिलेशन बताने के बाद वो उसे अपनी टीम में जोड़ने की कोशिश भी करता है, लेकिन थॉर क्लियरली इसके लिए मना कर देता है, जिसके बाद सरपेंट को उसे दूर कहीं टेलीपोर्ट करना पड़ता है, जहां उसके दो सबसे worthy Knull breaker of worlds जिसके पास हल्क और एंग्रियर ब्रेकर ऑफ विल्स जिसके पास the thing उसके काबू में है, ताकि वो गॉड ऑफ थंडर से लड़ाई कर सकें। थॉर को टेलीपोर्ट करने के कुछ टाइम बाद सरपेंट एवेंजर्स पर हमला कर देता है और वो आसानी से एवेंजर्स को हरा भी देता है। और जैसे मैंने पहले बताया था कि उसके पास इतनी स्ट्रेंथ है कि वो आसानी से कैप्टन की शील्ड को भी तोड़ सकता है और वो यहाँ ऐसा करता भी है, जिसके बाद वो अपना हैमर उठाता है और अर्थ में मार देता है, जिससे पूरी की पूरी सिटी डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो वहाँ से चला जाता है। यहाँ से वो सीधे ओडिन को डिस्ट्रॉय करने निकल पड़ता है, क्योंकि ओडिन ने कभी उससे उसका हक छीन लिया था। थॉर के एसगार्ड पहुँचने के बाद कल एक रियल सरपेंट की फॉर्म में आ जाता है और उसके वर्थी एवेंजर्स से लड़ाई करते हैं। बैटल के लास्ट में थॉर ओडिन स्वॉर्ड से कल को मार देता है, लेकिन ये उसके लिए रैग्नारोक बन जाता है और प्रोफेसी के अकॉर्डिंग आखिर में वो अपने फादर के हाथों में मारा जाता है। लड़ाई के एक दिन बाद जहां एवेंजर्स थॉर के फ्यूनरल की तैयारी करते हैं, वहीं ओडिन अपने भाई की बॉडी अपने महल में ले जाता है और बाकी सभी एसगार्डियंस को बाहर निकाल देता है। वो खुद को अंदर बंद कर लेता है ताकि वो अपने भाई की बॉडी को टाइम के एंड तक प्रोटेक्ट कर सके और इसलिए वो खुद को थॉर की मौत का जिम्मेदार भी मानता है। या और जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि जेन फोस्टर थॉर का हैमर उठा लेती है, जिससे ओडिन और कल दोनों नाराज़ हो जाते हैं और ओडिन कल को उसे मारने भेजता है। और थॉर की फर्स्ट मूवी की तरह ओडिन वहाँ पर डिस्ट्रॉयर को भेजता है, लेकिन थॉर और फ्रिया अपनी एक फीमेल वॉरियर्स की आर्मी बना लेते हैं और उसे हरा देते हैं। और क्योंकि ओडिन और कल कॉमिक्स में दोनों ही जेन फोस्टर थॉर पर हमला कर चुके हैं, लेकिन ओडिन तो मारा जा चुका है, लेकिन कल अभी भी दिखाया जा सकता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि थॉर फाइव में जेन फोस्टर थॉर के खिलाफ cul Borson आ सकता है, जो कि जेन फोस्टर थॉर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट विलन बन सकता है। सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक, चैनल को एक बार सब्सक्राइब और इसे हज़ारों बार शेयर करना ना भूलें।